हलो फ्रेंड्स आज हम बनेंगे करेले का बहुत चटपटा सा अचार जो सालवर तक बिल्कुल खराब नहीं होगा तो आप भी मेरे साथ पूरी वीडियो पे बने रही है और देखते रही है करेले का अचार के विधी किस तरह से बनती है तो यहाँ पर मैं करेले लिए हैं एक आप चाहें तो गोल भी कर सकते हैं और जो इसका पकावबीज है वो निकाल देंगे बाकि हम इसको छिलके भी सी में डाल लेए हम छिलकों को अलग नहीं करेंगी से मसाला जो हमारे काम करेगा तो आप इसको इस तरह से गठ लें तो मैं यहाँ पर बैठी ती अपने बनार तो मैंने सुचा वीडियो बना देती हूँ तो यहाँ पर मैंने सारे करेले इस तरह से कट कर लिए हैं तो आहीं तरह से कड़ें से दोंगे इस तक होएस नहीं तो क्या हो, अगर इसमें पानी रहे गया ना? तो यह हमारा अचार खराब हो जागा और शाण भर तक नहीं ठिकेगा तो मैं काटेतें,东5-25 मैं आपको दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं टो चाहेजितें, इसमें गोल कटिंग कर साथें इसमें, तो यह हमारा करेला हमने जो बीज था एक्स्ट्रा जो इसका यह मैं आपको दिखा रही हूँ जो पकावा बीज था वह हम निकाल देंगे अब यहां पर मैं दो से तीन चमच अच्छे से डाल दूँगे नमक और इनको रख दूँगी धक कर एक से दो घंटे के लिए तो यहा हमारा इसमें जो पूरी रात इसमें नमक के पानी में यह रहा और मैं सवेरे का सीन दिखा रही हूँ तो सुबह मैंने इनको अच्छे से निचोड लिया जो इनका पानी था एक्स्ट्रा उसे हम निचोड के निकार लेंगे जिससे इसका जो करेले का जो कड़वा पानी है निकल जाएगा अगर आपके पास इतना टैम नहीं है कि आप पूरी रात नहीं रख सकते तो आप दो से तीन घंटा इसको जरूर पान नमक में मिला के रखें जिससे की जो इसकी कड़वा हाट है वो निकलनी चाहिए नहीं तो फिर आपको आप बोलोगे करेला कड़वा ल ने टावल में सुका आ रही हूं तो हम यहां पर अगर धूप ज्यादा तेज है तो आदा पौना घंटा ही इसे धूप में रखेंगे तो यहां छिलका मैंने एक तरफ रख लिया है और इसका जो ऊपर का वैसे नीचे का था वो मैं नालग कर ले तो यहां पर मैं किसी काम म में लेकिन यह भी काफी दिन तक चलेगा तो मैंने यहां पर हल्दी डाली एक से डेड़ चमच तो और इसके अंदर डालूगी मैं दो चमच लाल मिर्ची पॉडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अमचूर पॉडर क्योंकि जो इसका करेले का जो थोड़ा सा कट अपन काथेंगे थोड़ा सा मैं डालगी मेथी दाना और इसमें डाल दीने अजय जोली होता है इसमें तो ऑफ टीस्पून और थोड़ा सह में डालोंगी वन टीश्पून कलोंजी यह सारा समान इसमें डाल दूगी उसके बाद मैंने इसमें डाला है काला नमक तो पहले नमक में हमने इसको चराय हुआ था तो पानी से हमने वास नहीं किया था तो नमक से इसमें तो आप थ्यान से इसमें नमक डालें तो यहां पर मैंने दो सब्सक्राइब डाला है नमक और कस्मीरी लाल मिर्ची पॉटर दो से दो चमच के करीए जिससे इसका कलर है न काफी अच्छा जाए इस तरह से हमने डाल दिया अब इसमें डाल देंगे हम विनेगर तो विनेगर ह कच्छे देल का योज करती हूं अगर को कच्छे देल में समयल आता हो यहीं कहणती अपर हम कच्छ देल में लगता हो यह थूदा से स्मयल दे रहा है यहां कच्छा जाए अच्छा आप भूभित हो 27 थंद्लें तो वैसी तकड़ि करके लिंगे और बोतल में और इसको बोत तो यहां पर कुछ तेल अगर आपको डालना है तो थोड़ा सा तेल आप इसमें बाद में भी डाल सकते हैं तो यह देखिए हमारा कितना अच्छा एक किलो की जो बरनी है हमारी एक किलो अचार में पूरी भर गई है सूखने के बाद तो अगर जितना ज्यादा मैंने सुखा अगर आप इतना सुखाएंगे तो आपकी यह बरनी भरने वाली है अगर आप कम सुखाएंगे तो इसमें आप आपका थोड़ा चार बच जाएगा तो आप दूसरी बरनी में भी डाल सकते हैं तो यह मैं अचासे दाब दाब के इसको भर दिया है तो आप इस तरह से आप इस्टोर करके रख सकते हैं साल भर तक या फिर आप इसके अंदर आदा तेल तो होना ही है अगर इसमें आदा तेल रहेगा तो आप पूरा साल इसको इंजोय कर सकते हैं और भर के रख सकते हैं जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ तो मैं यह आप आपको दिखाऊंगी आठ केरी भी इसमें कसके डाल सकते हैं यह खटा मिर्चा अचार सोरी खटा तीक अचार बन के तियार हो जाएगा तो आपको कैसे लगा जरूर कमट